Assalamu alaikum dear students of 8th class. I am your concerned SST teacher Sajjad Ahmed. Today we are going to touch another new chapter from your political science textbook that is chapter number 9 public facilities यानी कि अवामी सहूलियात। तो चलिए शुरू करते हैं। अम्मू और कुमार चेन्नई से एक बस में सफ़र कर रहे हैं। वो शहर के चक्कर लगाते हैं। वो पानी की सहूलियात का मुशाहिदा करते हैं, जो कि चेन्नई के मुख्तलिफ़ हिस्सों में मौजूद है। अब हम पढ़ते हैं पानी और चेन्नई के लोगों के बारे में। मिस्टर रामा गोपाल जैसे सीनियर सरकारी अहदेदार अन्ना नगर चेन्नई में रहते हैं। ये इलाका सरसब्ज़ व शादाब नज़र आता है, जिसमें लान के साथ पानी के फराग दिली से देखभाल की जाती है। यहाँ के बंगलों में दिन के बड़े हिस्से के लिए नल का पानी होता है। इन दिनों जब पानी की फराहमी नाकाफ़ी है, मिस्टर रामा गोपाल एक सीनियर अहदेदार से बात करते हैं, जिसे वो म्यूनसिपल वाटर बोर्ड में जानते हैं और उनके घर के लिए पानी के टैंकर का आसानी से इंतज़ाम किया जाता है। शहर के बेशतर इलाकों की तरह माइलापुर में सुब्रमण्यम के अपार्टमेंट्स पानी की किल्लत का शिकार हैं। इस इलाके को दो दिन में एक बार बलदियाती पानी मिलता है। एक प्राइवेट बोरवेल रिहाइशों की कुछ पानी की ज़रूरियात को पूरा करता है। ताहम बोरवेल का पानी खट्टा है, लिहाजा रिहाइश इसे अपने बैतुल खुला और धोने के लिए इस्तेमाल करते हैं। दूसरे इस्तेमाल के लिए पानी टैंकरों से ख़रीदा जाता है। सुब्रमण्यम टैंकरों से पानी ख़रीदने पर 500 से 600 रुपये माहाना खर्च करते हैं। पीने के पानी के लिए मकीनों ने अपने घरों में पानी साफ़ करने के निज़ाम नस्ब किए हैं। यानी कि जैसे हम अपने घरों में वाटर प्योरीफायर रखते हैं, जो पानी को साफ़ करते हैं। शिवा माँ दीपक मंद में एक मकान की पहली मंजिल पर किराए पर रहता है और इसे चार दिन में एक बार पानी मिलता है। पानी की कमी एक बड़ी वजह है कि शिवा अपने ख़ानदान को चेन्नई नहीं ला सकता। पीने के लिए शिवा बोतल बंद पानी खरीदता है। वो झोंपड़ी का किराया साढ़े छः सौ रुपये माहाना अदा करती है, जिसमें न तो बाथरूम और न ही नल का कनेक्शन है। ऐसी तीस झोंपड़ियों के लिए एक कोने में एक आम नल होता है, जिसमें रोज़ाना दो बार बीस मिनट के लिए एक बोरवेल से पानी आता है। एक ख़ानदान को उस वक्त के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा तीन बाल्टियाँ भरनी पड़ती हैं। यही पानी धोने और पीने के लिए इस्तेमाल होता है। गर्मियों में बहाव एक चाल बन जाता है ताकि एक ख़ानदान को सिर्फ़ दूसरे की कीमत पर पानी मिले। लोगों को पानी के टैंकरों का तवील इंतज़ार करना पड़ता है। अब हम पढ़ते हैं पानी ज़िंदगी के बुनियादी हक के हिस्से के तौर पर। पानी ज़िंदगी और अच्छी सेहत के लिए ज़रूरी है। न सिर्फ़ ये ज़रूरी है, बल्कि हम अपनी रोज़मर्रा की ज़रूरियात को पूरा कर सकें, बल्कि पीने का साफ़ पानी पीने से मुतल्लिक कई बीमारियों को रोक सकते हैं। भारत में डायरिया, डिसेंट्री, कॉलरा इसके बहुत सारे केसेस पाए जाते हैं। 1600 से ज़्यादा हिंदुस्तानी, जिनमें से बेशतर पाँच साल से कम उम्र के बच्चे हैं, मुबीना तौर पर पानी से मुतल्लिका बीमारियों की वजह से रोज़ मरते हैं। अगर लोगों को पीने का साफ़ पानी मयस्सर हो तो इन अमवात को रोका जा सकता है। आइन हिंद आर्टिकल इक्कीस के तहत पानी के हक को ज़िंदगी के हक के तौर पर तस्लीम करता है, यानी कि आर्टिकल 21। एक कीमत जो वो बर्दाश्त कर सकता है। दूसरे अल्फाज में पानी तक आफाकी रसाई होनी चाहिए। कई अदालती मुकदमात हैं जिनमें हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट दोनों ने कहा है कि पानी पीने का हक बुनियादी हक है। 2007 में आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट ने ज़िला महबूब नगर के एक देहाती के पीने के पानी की आलूदगी के बारे में लिखे गए ख़त की बुनियाद पर एक केस की समाअत के दौरान उसको बहाल किया। देहाती की शिकायत ये थी कि एक टेक्सटाइल कंपनी जहरीले केमिकल्स को इसके गाँव के करीब नदी में छोड़ रही थी, जो ज़मीनी पानी को आलूदा कर रही थी, जो कि आबपाशी और पीने के पानी का ज़रिया था। अदालतों ने महबूब नगर के कलेक्टर को हिदायत की कि गाँव के हर फ़र्द को 25 लीटर पानी फराहम किया जाए। अवामी सहूलियात पानी की तरह दीगर ज़रूरी सहूलियात भी हैं, जिन्हें हर एक के लिए फ़राहम करने की ज़रूरत है। पिछले साल आपने इस तरह की दो दीगर सहूलियात के बारे में पढ़ा, सेहत की देखभाल और सफाई सुथराई। इसी तरह बिजली, पब्लिक ट्रांसपोर्ट, स्कूल और कॉलेज जैसी चीज़ें भी ज़रूरी हैं। ये अवामी सहूलियात के नाम से मशहूर है, यानी कि पब्लिक फैसिलिटीज़ के नाम से मशहूर है। एक अवामी सहूलियत की अहम खसूसियत ये है कि एक बार जब ये फराहम की जाती है तो इसके फ़वाइद बहुत से लोग शेयर कर सकते हैं। इसी तरह एक इलाके में बिजली की फराहमी बहुत से लोगों के लिए मुफीद साबित हो सकती है। किसान अपने खेतों को सैराब करने के लिए पंप सेट चला सकते हैं। लोग बिजली की बुनियाद पर चलने वाली छोटी वर्कशॉपें खोल सकते हैं। तलबा को पढ़ने में आसानी होगी और गाँव के ज़्यादातर लोगों को फ़ायदा होगा किसी न किसी तरह। हमारे आईन ने छः से चौदह साल की उम्र के तमाम बच्चों के लिए तालीम के हक़ की ज़मानत दी है। तमाम बच्चों के लिए दस्तयाब स्कूलिंग सहूलियात में भी बराबरी इस हक़ का एक अहम पहलू है। ताहम तालीम पर काम करने वाले कारकुनों और उलमा ने इस हकीकत को दस्तावेज़ किया है कि हिंदुस्तान में स्कूल की तालीम इंतहाई गैर मसावी है, यानी कि हाईली अनइक्वल है। हुकूमत को पूरी आबादी के लिए मुनासिब सेहत की सहूलियात तक मुनासिब रसाई फ़राहम करने के लिए फ़आल किरदार अदा करने की ज़रूरत है। इसमें पोलियो जैसी रोकथाम की बीमारियों का ख़ात्मा शामिल है, जैसा कि ऊपर की तस्वीर में दिखाया गया है, यानी कि पेज नंबर 110 पे। अब हम पढ़ते हैं हुकूमत के किरदार के बारे में, यानी कि गवर्नमेंट रोल।
ये देखते हुए कि अवामी सहूलियात बहुत अहम है, किसी को उन लोगों को फराहम करने की ज़िम्मेदारी उठानी चाहिए जिससे ये लगे कि ये कोई हुकूमत है। हुकूमत के सबसे अहम कामों में से एक ये है कि ये यकीनी बनाया जाए कि ये अवामी सहूलियात सब के लिए दस्तयाब रखती हैं। आइए हम कोशिश करते हैं और समझते हैं कि हुकूमत और सिर्फ हुकूमत को ये ज़िम्मेदारी क्यों उठानी पड़ती है। हमने देखा है कि निजी कंपनियां यानी कि प्राइवेट कंपनियां मार्केट में मुनाफे के लिए काम करती हैं। आपने इसके बारे में अपनी क्लास सातवीं की किताब में एक शर्ट की कहानी के बाब में पढ़ा है। बेशतर अवामी सहूलियात में कोई फ़ायदा नहीं होना चाहिए। मिसाल के तौर पर नालियों को साफ़ रखने या एंटी मलेरिया मुहिम चलाने पर कंपनी को क्या मुनाफा हासिल हो सकता है? एक निजी कंपनी शायद इस तरह के काम करने में दिलचस्पी नहीं लेगी, लेकिन दीगर अवामी सहूलियात जैसे स्कूलों और अस्पतालों के लिए निजी कंपनियां दिलचस्पी रख सकती हैं। हमारे पास इनमें से बहुत से हैं, ख़ास तौर पर बड़े शहरों में। इसी तरह अगर आप किसी शहर में रह रहे हैं तो आपने निजी कंपनियों को टैंकरों के ज़रिए पानी की फराहमी या सील शुदा बोतलों में पीने का पानी सप्लाई करते देखा होगा। ऐसे मामलात में निजी कंपनियां अवामी सहूलियात मुहैया करती हैं, लेकिन इस कीमत पर जो सिर्फ कुछ लोग बर्दाश्त कर सकते हैं, यानी कि जिनके पास पैसा होगा जो इन चीज़ों को ख़रीद सकते हैं। लिहाजा ये सहूलियत सबके लिए सस्ती शरह पर दस्तयाब नहीं है। अगर हम इस उसूल पर चलते हैं कि लोगों को इतनी रकम मिल जाएगी जितनी वो अदा कर सकते हैं, तो बहुत से लोग जो इस तरह की सहूलियात के अखराजात बर्दाश्त नहीं कर सकते, वो एक अच्छी ज़िंदगी गुजारने के मौके से महरूम हो जाएंगे। वाज़ेह तौर पर ये एक मतलूबा ऑप्शन नहीं है। अवामी सहूलियात लोगों की बुनियादी ज़रूरियात से मुतल्लिक है। किसी भी जदीद मुआशरे का तकाज़ा है कि ये सहूलियात फ़राहम की जाए ताकि लोगों की बुनियादी ज़रूरियात पूरी हो। ज़िंदगी का हक जिसकी आईन ज़मानत देता है, आर्टिकल 21, वो इस मुल्क में रहने वाले तमाम अफराद के लिए है।
इसलिए अवामी सहूलियात की फराहमी की ज़िम्मेदारी हुकूमत की होनी चाहिए। तो प्यारे बच्चों, आज के इस पहले lecture में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छे से समझ आया होगा। अगले वाले lecture में हम मज़ीद फैसिलिटीज़ के बारे में जानने की कोशिश करेंगे और लोगों की प्रॉब्लम्स के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ़ी अमानिल्लाह। Assalamu alaikum dear students of 8th class. I am your concerned SST teacher Sajjad Ahmed. Hope all are you doing well. Today we are going to discuss our second lecture that is about availability of money. Where does the government get money for public facilities? यानी कि सरकार हुकूमत को अवामी सहूलियात के लिए पैसा कहाँ से मिलता है? तो आइए इस बात को जानते हैं। हर साल आपने हुकूमती बजट पार्लियामेंट में पेश होते सुना होगा। ये उन अखराजात का हिसाब है जो हुकूमत ने गुज़श्ता सालों में अपने प्रोग्रामों पर किए हैं और आने वाले साल में इसकी कितनी रकम खर्च करने का इरादा रखती है। हुकूमत के लिए आमदनी का बुनियादी ज़रिया आवाम से इकट्ठा किया जाने वाला टैक्स है और हुकूमत इन टैक्सों को जमा करने और इस तरह के प्रोग्रामों के लिए इस्तेमाल करने का इख्तियार रखती है। मिसाल के तौर पर पानी की फराहमी के लिए हुकूमत को पानी को पंप करने, इसे तवील फासले तक ले जाने, तकसीम के लिए पाइप बिछाने, नजासत के लिए पानी का इलाज करने और आखिर में गंदे पानी को जमा करने और इसका इलाज करने के अखराजात उठाना पड़ते हैं। ये उन अखराजात को जज़वी तौर पर मुख्तलिफ़ टैक्सों से पूरा करता है जो ये जमा करता है और जज़वी तौर पर पानी की कीमत वसूल करके। ये कीमत इसलिए मुकर्रर की गई है कि ज़्यादातर लोग रोज़ाना इस्तेमाल के लिए पानी की एक मखसूस मिकदार को बर्दाश्त कर सके। जैसा कि अम्मू और कुमार चेन्नई के इर्द गिर्द घूमते हैं। तो अम्मू कुमार से कुछ सवाल पूछती है। अम्मू क्या पूछती है कुमार से? क्या आपने देखा कि सैदापेट की सड़कें बहुत गंदगी और स्ट्रीट लाइट्स के बगैर थी? मैं हैरान हूँ कि रात को ये जगह कैसी दिखती होगी। कुमार जवाब देते हुए, आप कच्ची आबादी में इससे बेहतर क्या तवक्को कर सकते हैं? अम्मू, कच्ची आबादियाँ ऐसी क्यों होनी चाहिए? क्या इन्हें अवामी सहूलियात नहीं मिलनी चाहिए? जवाब कुमार, मेरे ख्याल में अवामी सहूलियात उन तमाम लोगों के लिए हैं जो कॉलोनियों में मुनासिब घरों में रहते हैं। ये वो लोग हैं जो टैक्स देते हैं। अम्मू, आप ऐसा क्यों कहते हैं? कच्ची आबादी के रहने वाले भी शहरी हैं और उनके भी हुकूक हैं। कुमार, अरे हुकूमत इस तरह दिवालिया हो जाएगी। अम्मू, ठीक है, इसे रास्ता तलाश करना होगा। क्या आप सोच सकते हैं कि मुनासिब सड़कों, पानी, बिजली के बगैर कच्ची आबादी में रहना कैसा होगा? कुमार, गलत। अम्मू, हमारा आईन ज़िंदगी की बहुत सी सहूलियात को ज़िंदगी के हक यानी कि आर्टिकल 21 के तौर पर तस्लीम करता है। हुकूमत को ये देखना चाहिए कि ये हुकूक महफूज हैं ताकि हर कोई महज़ब ज़िंदगी गुजार सके, अच्छी ज़िंदगी गुजार सके। अवामी सहूलियात क्या हैं? हुकूमत अवामी सहूलियात की फ़राहमी की ज़िम्मेदार क्यों है? दूसरा, हुकूमत निजी कंपनियों को कुछ अवामी सहूलियात फ़राहम करने के लिए हासिल कर सकती है। मिसाल के तौर पर सड़कें बनाने का ठेका निजी ठेकेदारों को दिया जाता है। दिल्ली में बिजली की तकसीम दो निजी कंपनियां करती हैं। ताहम हुकूमत को इन पर कड़ी नज़र रखनी चाहिए और इस बात को यकीनी बनाना चाहिए कि वो इन सहूलियात को तमाम लोगों तक और सस्ती कीमतों पर पहुंचाने के अपने वादे को पूरा करे। आपको क्यों लगता है कि हुकूमत को अवामी सहूलियात की मजमूई ज़िम्मेदारी कबूल करनी चाहिए, यहाँ तक कि जब वो निजी कंपनियों को काम का हिस्सा बनाती है। तीसरा, अपने पानी के बिल को देखें और मालूम करें कि आपके इलाके में म्यूनसिपल पानी के लिए कम अज़ कम शरह क्या है। क्या पानी के इस्तेमाल में इजाफ़े के साथ शरह में इजाफ़ा होता है? आपके ख़याल में हुकूमत पानी के ज़्यादा इस्तेमाल के लिए ज़्यादा शरह क्यों लेती है? चौथा, एक तनख्वाहदार शख्स अपनी फैक्ट्री, कारोबार चलाने वाले शख्स और एक दुकानदार से बात करके हुकूमत को मुख्तलिफ़ किस्म के टैक्स अदा करें। क्लासरूम में अपने नताइज अपने उस्ताद के साथ शेयर करें। बसें मुख्तसर फासले पर पब्लिक ट्रांसपोर्ट की सबसे अहम शक्ल है। यह काम करने वाले लोगों की अक्सरियत के लिए काम की जगह का अहम लिंक है। तेज़ी से शहरीकारी के साथ बड़े शहरों में भी पब्लिक बस सिस्टम मांग को पूरा करने के काबिल नहीं रहा है। एक मुतबादिल के तौर पर हुकूमत ने दिल्ली और दीगर मेट्रोपॉलिटन शहरों के लिए महत्वाकांक्षी मेट्रो रेल मंसूबों की मनसूबाबंदी की है। नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए दिल्ली में मेट्रो रेल के पहले हिस्से की तामीर के लिए सरकारी बजट से ग्यारह हज़ार करोड़ रुपए खर्च किए गए। लोगों ने निशानदही की है कि इस बड़े अखराजात से बचा जा सकता था अगर इस रकम का सिर्फ एक हिस्सा पब्लिक बस सिस्टम को अपग्रेड करने पर खर्च किया जाता। क्या आप इस बात से इत्तेफ़ाक करते हैं? आपके ख़याल में हिंदुस्तान के दीगर इलाकों के लिए क्या हल हो सकता है? इसके बाद पढ़ते हैं हम availability of water to Chennai. Chennai को पानी की फराहमी क्या ये सब के लिए दस्तयाब है? अगरचे इसमें कोई शक नहीं कि अवामी सहूलियात सब के लिए दस्तयाब होनी चाहिए, हकीकत में हम देखते हैं कि ऐसी सहूलियात की बड़ी कमी है। इस बाब के बाकी हिस्से में हम पानी की फराहमी के बारे में पढ़ेंगे। जैसा कि हमने देखा है, एक अवामी अहमियत की सहूलियत है। चेन्नई में पानी की फराहमी, जैसा कि हमने बाब के आगाज़ में देखा, किल्लत का निशान है। म्यूनसिपल सप्लाई औसतन सिटी शहर के लोगों की सिर्फ आधी ज़रूरियात को पूरा करती है।
कुछ इलाके ऐसे हैं जहां दूसरों के मुकाबले में पानी बाकायदगी से मिलता है। वो इलाके जो ज़ख़ीरा करने के मुकामात के करीब हैं, ज़्यादा पानी हासिल करते हैं, जबकि कॉलोनियाँ मज़ीद दूर पानी हासिल करती हैं। पानी की फराहमी में कमी का बोझ ज़्यादातर गरीबों पर पड़ता है। मुतवस्सित तबका जब पानी की किल्लत का सामना करता है, मुख्तलिफ़ किस्म के निजी तरीक़ों से निमटने के काबिल होता है, जैसे बोरवेल खोदना, टैंकरों से पानी ख़रीदना और पीने के लिए बोतल बंद पानी इस्तेमाल करना। पानी की दस्तियाबी के अलावा महफूज पीने के पानी तक रसाई भी कुछ लोगों के लिए दस्तियाब है और यह इन्हिसार करता है कि कोई क्या बर्दाश्त कर सकता है। एक बार फिर अमीरों के पास मज़ीद इंतखाब है, बोतल बंद पानी और वाटर प्योरीफायर्स में तेज़ी की मंडी की बदौलत। जो लोग इसे बर्दाश्त कर सकते हैं, उनके पास पीने का साफ़ पानी है, जबकि गरीब फिर से महरूम है। हकीकत में ऐसा लगता है कि ये सिर्फ पैसे वाले लोग हैं जो पानी का हक रखते हैं। काफ़ी और महफूज पानी तक आलमी रसाई के मकसद से बहुत दूर हैं। दही इलाकों में इंसानी इस्तेमाल और मवेशियों के इस्तेमाल के लिए पानी दोनों की ज़रूरत है। पानी के ज़राए कुएँ, हैंड पंप, तालाब और बाज़ औक़ात ओवरहेड टैंक हैं। इनमें से बेशतर निजी मिल्कियत हैं। शहरी इलाकों के मुकाबले में देही इलाकों में अवामी पानी की फराहमी की इससे भी ज़्यादा कमी है। किसानों से पानी लेना, पानी की कमी ने निजी कंपनियों के लिए बड़े पैमाने पर मौक़े खोले हैं। कई प्राइवेट कंपनियां शहरों को पानी शहर के आसपास की जगहों से ख़रीद कर फराहम कर रही है। में पानी करीबी कस्बों जैसे मामंदूर, पालूर, कारून, गेज़ही और देहात से शहर के शुमाल में तेरह हज़ार से ज़्यादा पानी के टैंकरों के बेड़े से लिया जाता है। हर माह पानी के डीलर किसानों को अपनी ज़मीन पर पानी के ज़राए के इस्तेहसाल के हुकूक के लिए पेशगी अदायगी करते हैं। ये पानी न सिर्फ ज़राअत बल्कि गाँव वालों के पीने के पानी की फराहमी से भी छीन लिया गया है। इसके नतीजे में इन तमाम कस्बों और देहातों में ज़ेर ज़मीन पानी की सतह बहुत गिर गई है।
तो प्यारे बच्चों, आज के इस दूसरे lecture में इतना ही। अगले वाले lecture में, यानी कि lecture नंबर थर्ड में हम ऑल्टरनेटिव्स के बारे में बात करेंगे और उसी के साथ हम ये चैप्टर भी मुकम्मल करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ़ी अमानिल्लाह।
Assalamu alaikum dear students of 8th class. I am your concerned SST teacher Sajjad Ahmed. Hope all are doing well. Today we are going to discuss our third lecture regarding our chapter number 9 from your political science textbook, that is public facilities. And our today's topic is about in search of alternatives, यानी कि मुतबादिल की तलाश में। तो आइए शुरू करते हैं। चेन्नई की सूरत हाल अनोखी नहीं है। गर्मियों के महीने में किल्लत और शदीद बहरान का एक ऐसा ही मंज़र भारत के दीगर शहरों में आम है। म्यूनसिपल पानी की किल्लत तेज़ी से प्राइवेट कंपनियों की तौसी से पूरी की जा रही है, जो मुनाफा के लिए पानी फ़रोख्त कर रही हैं। पानी के इस्तेमाल में बड़ी अदम मसावत भी आम हैं। भारत में शहरी इलाके में फ़ी शख्स पानी की फराहमी तकरीबन 135 लीटर फ़ी दिन, तकरीबन सात बाल्टियाँ होनी चाहिए। ये एक मियार है जो अर्बन वाटर कमीशन ने मुकर्रर किया है, जबकि कच्ची आबादी के लोगों को फ़ी दिन 20 लीटर से कम एक बाल्टी करना पड़ता है। लग्जरी होटलों में रहने वाले लोग रोज़ाना 1600 लीटर 80 बाल्टियाँ पानी इस्तेमाल कर सकते हैं। बलदियाती पानी की कमी को अक्सर हुकूमत की नाकामी की अलामत समझा जाता है। कुछ लोगों का कहना है कि चूँकि हुकूमत ज़रूरत के मुताबिक पानी फराहम करने से कासिर है और म्यूनसिपल वाटर के बहुत से महकमे खसारे में चल रहे हैं, हमें निजी कंपनियों को पानी की फराहमी का काम संभालने की इजाज़त देनी चाहिए। उनके मुताबिक निजी कंपनियां बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा कर सकती हैं। मंदरजा ज़ैल हकाइक पर गौर कीजिए। पहला, पूरी दुनिया में पानी की फराहमी हुकूमत का काम है। निजी पानी की फराहमी की बहुत कम मिसालें हैं। दूसरा, दुनिया में ऐसे इलाके हैं जहां अवामी पानी की सप्लाई ने आफाकी रसाई हासिल की है। नीचे बॉक्स में देखिए। तीसरा, कुछ मामलात में जहां पानी की फराहमी की ज़िम्मेदारी निजी कंपनियों को सौंपी गई, वहां पानी की कीमत में ज़बरदस्त इजाफा हुआ, जिससे बहुत से लोगों के लिए ये नाकाबिल बर्दाश्त हो गया। बोलविया जैसी जगहों पर हंगामों के साथ शहरों में ज़बरदस्त एहतजाज देखने में आया। इसके बारे में आप यानी कि तफसीलन दसवीं जमात में अच्छे से पढ़ोगे आपकी पॉलिटिकल साइंस बुक में, यानी कि द बोलविया वाटर वार, जिसको किसने छेड़ा? फेडिकॉर ने। यानी कि इसके बारे में आप तफसीलन टेंथ क्लास में पढ़ोगे, यानी कि किस तरह का ज़बरदस्त पानी पे एहतजाज देखने को मिला जब प्राइवेटाइजेशन हुई, तो जिसकी वजह से हुकूमत को प्राइवेट कंपनियों से सर्विस वापस लेने पर मजबूर होना पड़ा। चौथा, हिंदुस्तान के अंदर सरकारी आबी महकमों में कामयाबी के मामलात हैं, हालांकि ये तादाद में कम हैं और इनके काम के बाज़ इलाकों तक महदूद हैं। मुंबई में पानी की फराहमी का महकमा वाटर चार्जेस के ज़रिए काफ़ी रकम इकट्ठा करता है ताकि पानी की फराहमी पर अपने अखराजात पूरे करे। हैदराबाद में एक रिपोर्ट से पता चलता है कि महकमे ने कवरेज में इजाफ़ा किया है और महसूलात की वसूली में बेहतर कारकर्दगी दिखाई है। चेन्नई में महकमे ने ज़मीनी पानी की सतह को बढ़ाने के लिए बारिश के पानी को जमा करने के लिए कई इकदामात किए हैं। इसने पानी की नकल व हमल और तकसीम के लिए प्राइवेट कंपनियों की खिदमत भी इस्तेमाल की हैं, लेकिन सरकारी वाटर सप्लाई डिपार्टमेंट पानी के टैंकरों के लिए रेट का फैसला करता है और इन्हें काम करने की इजाज़त देता है, इसलिए इन्हें ऑन कंट्रैक्ट कहा जाता है। पोर्टो एलेगरे में अवामी पानी की फराहमी। पोर्टो एलेगरे ब्राज़ील का एक शहर है। अगरचे इस शहर में बहुत से गरीब लोग रहते हैं, लेकिन काबिल ज़िक्र बात यह है कि दुनिया के दीगर शहरों के मुकाबले में इसमें बच्चों की अमवात की तादाद बहुत कम है। शहर के पानी के महकमे ने महफूज पानी तक आलमी रसाई हासिल कर ली है और बच्चों की अमवात की कम तादाद के पीछे यही बुनियादी वजह है। पानी की औसत कीमत कम रखी गई है और गरीबों से बुनियादी शरह का नस्फ वसूल किया जाता है। महकमा जो भी मुनाफा कमाता है, वो पानी की फराहमी को बेहतर बनाने के लिए इस्तेमाल होता है। महकमा आबी का काम शफाफ है और लोग ये फैसला करने में बराह रास्त कह सकते हैं कि महकमे को कौन से मंसूबे शुरू करने चाहिए। अवामी जलसों के अमल के ज़रिए लोग सुनते हैं कि मैनेजर क्या कहते हैं और अपनी तरजीहात पर वोट भी देते हैं। मुंबई का मुज़ाफ़ाती रेलवे पब्लिक ट्रांसपोर्ट का निज़ाम अच्छी तरह चल रहा है। ये दुनिया का गुंजान तरीन रास्ता है, जहाँ रोज़ाना पैंसठ लाख मुसाफिर आते हैं। तीन सौ किलोमीटर के फासले पर फैली हुई ये लोकल ट्रेनें मुंबई से दूर रहने वाले लोगों को शहर में काम तलाश करने की इजाज़त देती हैं। नोट करें कि शहरों में रिहाइश की ज़्यादा कीमत एक औसत कारकन के लिए शहर में रहना नामुमकिन बना देती है। आजकल हमारे प्रधानमंत्री बैनुल अक़वाम में भी चिल्लाते हैं कि हमने सैनिटेशन फैसिलिटी को बहुत बेहतर किया है, यानी कि हमने करोड़ों में शौचालय बनाए हैं। महात्मा गांधी से अठारह छियानवे में अछूत लोग क्या कहते हैं? हमारे लिए लेटरीन, उन्होंने हैरत से कहा, यानी कि किन्होंने? अछूत लोगों ने। हम खुले में जाकर ये काम अंजाम देते हैं, लेटरीन तो आप बड़े लोगों के लिए है। यानी कि ये महात्मा गांधी अछूतों की शिकायत बयान करते हैं। कब? राजकोट में अठारह सौ छियानवे में, कि मैं हमेशा अपने अछूत भाइयों से ये शिकायत सुनता हूँ कि लेटरिन तो सिर्फ अमीर लोगों के लिए है, हम गरीब लोग तो खुले में, खुले आसमान तले ये काम अंजाम देते हैं। जबकि हिंदुस्तान में आए रोज़ कितने केसेस होते रहते हैं ये तो आपको पता ही है। इसलिए वजह क्या है? वजह तो यही थी कि हिंदुस्तान में आज भी कुछ रियासतें ऐसी हैं जहाँ पे शौचालय नहीं है।
पीने के साफ पानी के अलावा पानी से पैदा होने वाली बीमारियों की रोकथाम में सफाई सुथराई ज़रूरी है। ताहम भारत में सफाई की कवरेज पानी से भी कम है। 2011 के सरकारी एदाद शुमार से पता चलता है कि भारत में सतासी फ़ीसद घरानों को पीने के पानी तक रसाई हासिल है और तकरीबन तिरपन फ़ीसद लोगों को सफाई सुथराई रिहाइश के अहाते में बैतुल खुला की सहूलियात तक रसाई हासिल है। एक बार फिर ये देही और शहरी दोनों इलाकों के गरीब हैं जो सफाई तक रसाई से महरूम हैं। सुलभ एक गैर सरकारी तंजीम हिंदुस्तान में कम ज़ात कम आमदनी वाले लोगों को दरपेश सफाई के मसाइल को हल करने के लिए तकरीबन पाँच दहाइयों से पचास सालों से काम कर रही है। इसने आठ हज़ार पाँच सौ से ज़्यादा कम्युनिटी टॉयलेट ब्लॉक्स और एक पॉइंट पाँच मिलियन यानी कि डेढ़ मिलियन घरेलू टॉयलेट तामीर किए हैं, जिससे बीस मिलियन लोगों को सफाई तक रसाई हासिल है। सुलभ सहूलियात के इस्तेमाल करने वालों की अक्सरियत गरीब मेहनत कश तबके से है। सुलभ म्यूनसिपलिटियों या दीगर मुकामी हुकाम के साथ सरकारी फंड से बैतुल खुला तामीर करने के मुआहिदे करता है। मुकामी हुकाम खिदमात के क़याम के लिए ज़मीन और फंड्स मुहैया करते हैं, जबकि देखभाल के अखराजात बाज़ औक़ात सारिफ के मुआवज़ों के ज़रिए किए जाते हैं। मिसाल के तौर पर शहरों में लेटरिन के इस्तेमाल के लिए दो रुपया या पाँच रुपया वसूल किए जाते हैं। जिस तरह श्रीनगर में म्यूनसिपलिटी के अहाते में कोई जाता है तो वहाँ पे पाँच रुपया और दस रुपया देने पड़ते हैं। अगली बार जब आप सुलभ टॉयलेट देखेंगे, आप अपने आप को ये जानना चाहेंगे कि ये कैसे काम करता है। भारत की मरदमशुमारी 2001 में देही घरेलू बिजली को चवालीस फ़ीसद पर रखा गया है, जिससे अठहत्तर मिलियन घराने अभी भी अंधेरे में हैं।
अब हम पहुंचते हैं नतीजे पे और इस बाब का खात्मा करते हैं, यानी कि इसको मुकम्मल करते हैं। अवामी सहूलियात हमारी बुनियादी ज़रूरियात से मुतल्लिक हैं और हिंदुस्तानी आईन।